स्विरीज या संखला किसी विशेश सम्मों में इस्तित अंक या अक्सर के सुवयवस्तित क्रम को संखला का जाता संखला दो प्रकार की होगी तहली अंक संखला या नंबर सिरीज और सेकेंड है अक्षर संखला अक्षर या वार्न संखला अलफावेट सिरीज बात की जाए अंक संखला या नंबर सिरीज की अंक संखला में अंक दे जाएंगे और आपसे एक रिक्तिस्तान होगा उच्छा जाएगा खाली स्थान या क्युश्चन मार्क के अस्थान पर कौन सा अंक या डिसिट भगा? और बात की जाए अक्षर या वार्ण स्रंखला की वार्ण या एल्फाबेट दे जाएंगे और कुछ खाली स्थान दे जाएंगे उन खाली स्थानों में कौन कौन से अक्षर या वार्ण उपस्तित होंगे वो आपको identify करना है सबसे पहले बात करते हैं अंक स्रंखला या नंबर सीरीज की जो सीरीज या स्रंखला आपको दी जाएगी वो सीरीज या स्रंखला एक विसेश नियम पर आधारित होगी उस नियम को आइडेंटीफाई करना है और क्यूष्टन मार्केस्तान पर आने वाले अंक या डिजित को आइडेंटीफाई करना हो दो तीन दस ट्वंटीन और 66 ये एक संखला दी गई है क्यूष्टन मार्केस्तान पर कौन सा डिजित होगा दो और तीन दो कैसे लिया जा सकत 0 का cube, plus 2. 3, 1 का cube, plus 2. 2 का cube, plus 2. 3 का cube, plus 2. 4 का cube plus 2. Next, kya chala jayega? 0, 1, 2, 3, 4. Next, 5. अर्थार 5 ka cube plus 2. It means, 125 plus 2. Value is 127. Xo 27. 2 को record किया. 2 कैसे लिखा जा सकता है? दूसरी form में. 0 ka cube plus 2. 0 ka cube. It means, वापस 0. 2 add किया 2. 3 मतलब 1 ka cube. 1 और 2 add किया 3. 2 ka cube 8. 2 add किया 10. 3 ka cube 27. 2 add किया 29. 29 या 29. 4 ka cube 64. या 64. 2 add किया 66. Next digit होगा continue series चल रही है. 5 का cube, 115 पच्चिस, प्रथार 117 पच्चिस. Next, 5, 7, 25, 49 और 125 इन दोनों में अगर रिलेशंसिप या संबंध देखा जाए. पहली और 30 रीमें. तीसरा digit पहले digit का 5 गुना है. इंटू 5. उसी तरह दूसरे और 4 डीजिट में रिलेशंसिप देखा जाए. तो 4 डीजिट दूसरे डीजिट का 7 गुना है. आपस तीसरे डीजिट का रिलेशंस किस से होगा? 5 वे डीजिट से. ताथ मुल्टिप्लाइ 5. पच्चिस का 5 गुना 125 होगा. अब नेक्स्ट रिलेशंसिप किस से होगा? 49 से. और ताथ 49 मुल्टिप्लाइ 7. तीन सो तीन आलेश. ये कॉंप्लेक्स सीरिस के अंतरगात आता है. मिस्टरी त्रंकला. मिस्टरी त्रंकला अर्था जब पहले का दूसरे से रिलेशंस नहीं होकर, पहले का तीसरे से रिलेशंस हो और दूसरे का चोथे से रिलेशंस हो. पहले का तीसरे से रिलेशंस, तीस किस्रे का पांचवे से पांचवे का साथवे पत से उसी तरह दूसरे पत का रिलेशन चोथे पत से चोथे पत का रिलेशन छटे पत से सो और बावन में क्या रिलेशन सीप होगा सो को दो से डिवाइड़ कर दिया है अर्थाथ वेल्यू इस फिप्टीन या पचास और दो एड कर दिया है अर्थाथ 2 का भाग दिया गया है और वापस 2 को एड किया गया है डिवाइड दो प्लस 2 डिवाइड दो प्लस 2 डिवाइड 2 प्लस 2 आट प्लस 2 बराबर 10 इसके बाद थाएड वान शरंकल या अक्सर संकल वान या अक्सर संकल न्या अक्सर संकल इसमें आपको वान दिये जाएंगे और कुछ खाली स्तान छोड़े जाएंगे उन खाली स्तान पर कौन से वान या अक्सर पस्तित होंगे वह आपको आइडेंटीफाई करना है A, B ये एक सीरीज आपको दी गई है आपको बता ना है जो खाली स्तान छोड़े गए उनमें कौन से वान परजेंट होंगे वान या अक्सर स्रंक्ला से सम्मंदित प्रश्णों को आसान इसे सौल करने का सबसे अच्छा तरीका है सबसे बड़ी सीरीज देखी जाए A, B B के बात क्या आ रहा है खाली स्तान अर्था B के तुरंट बात आप नहां से चेक कर सकते हैं B के तुरंट बात क्या आना चाहिए C A और C के मद्दे अर्था C के तुरंट पहले C के तुरंट पहले नहां से पता कर सकते हैं आप C के तुरन पहले क्या आना चाहिए? B अर्था C के तुरन पहले क्या आ जाएगा? A, B, C A, B, C अर्था A, B, C एक ऐसा वर्ड है जो इस सीरीज में अपने आपको वापस बार-बार रिपीट करेगा A, B, C A, B, C वापस A, B, C और वापस A, B, और C और रिपीट करेगा? A, खालिस्तान डबल C, खालिस्तान B, डबल A, खालिस्तान C, B, और आगे और खालिस्तान डबल A, C C के तुरन पहले बाद नहां से ले सकते हैं आप लो C के तुरन पहले बाद कौन सा एलफा बेट होगा? C C के तुरन पहले बाद C चला जाएगा A के तुरंद बाद क्या होगा यहां से देख सकते हैं A के तुरंद बाद A चला जाएगा वापस Double C के तुरंद बाद या B के तुरंद पहले B के तुरंद पहले B present होगा A और C के मिड में या C के तुरंद पहले यहां से देखा जा सकता है C के तुरन पहले C present होगा और B के तुरन बाद वापस B present Word जो बनेगा वो बनेगा डबल A, डबल C, डबल B डबल A, डबल C, डबल B, डबल A, डबल C और डबल B आंसर क्या होगा? C, A, B, C और B झारी झाल